बच्चों, हम कक्षा टेंथ की सामाजिक विज्ञान की पुस्तक भारत और समकालीन विश्व भाग दो का अध्ययन कर रहे हैं और इसमें हमारा दूसरा अध्याय चल रहा है भारत में राष्ट्रवाद, और इसमें आज का हमारा विषय रहेगा सविनय अवज्ञा की सीमाएं। बच्चों, पिछले भाग के अंदर हमने सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने देखा था कि जो विभिन्न सामाजिक समूह हैं, विभिन्न वर्ग हैं, उन सब की स्वराज के प्रति अलग अलग राय थी, अलग अलग उनके मायने थे। चाहे वो कोई उद्योगपति था, चाहे वो अमीर किसान था, चाहे गरीब किसान था, चाहे श्रमिक था, सबके लिए स्वराज के मायने अलग अलग थे। हमने देखा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल विभिन्न सामाजिक समूहों के लिए स्वराज के मायने अलग अलग थे और कुछ सामाजिक समूह तो ऐसे थे जो स्वराज की अवधारणा से प्रभावित ही नहीं थे। कुछ समूह तो स्वराज की अवधारणा से प्रभावित ही नहीं थे। दलित, ऐसा ही एक समूह राष्ट्र के अछूतों का भी था जो उन्नीस सौ तीस के बाद में स्वयं को दलित या उत्पीड़ित कहलाने लगे थे। ऐसा ही एक समूह राष्ट्र के अछूतों का था जो उन्नीस सौ तीस के बाद खुद को दलित या उत्पीड़ित कहने लगे थे। कांग्रेस ने बहुत लंबे समय तक इन दलितों पर ध्यान ही नहीं दिया क्योंकि वो रूढ़िवादी सवर्ण हिंदुओं से डरती थी, उनके कारण वो दलितों की तरफ ज्यादा ध्यान ही नहीं दे पाती थी। कांग्रेस ने लंबे समय तक दलितों पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि कांग्रेस रूढ़िवादी सवर्ण हिंदुओं से डरी हुई थी। लेकिन महात्मा गांधी ने ऐलान कर दिया था कि जब तक अस्पृश्यता को खत्म नहीं किया जाएगा तब तक सौ वर्ष तक भी आप स्वराज को प्राप्त नहीं कर सकते हो। यानी जब तक आप छुआछूत को दूर नहीं करोगे स्वराज प्राप्त नहीं होगा। लेकिन महात्मा गांधी ने ऐलान किया कि अस्पृश्यता को खत्म किए बिना सौ साल तक भी स्वराज की स्थापना नहीं की जा सकती है। और महात्मा गांधी ने इन अछूतों को हरिजन यानी हरि की यानी ईश्वर की संतान बताया था। गांधी जी ने अछूतों को हरिजन यानी ईश्वर की संतान बताया। गांधी जी ने उनको मंदिरों में, सार्वजनिक तालाबों में, कुओं पर और सड़कों पर सब जगह समान अधिकार दिलाने के लिए आंदोलन किए, सत्याग्रह किए। उन्हें मंदिरों, सार्वजनिक तालाबों, सड़कों और कुओं पर समान अधिकार दिलाने के लिए सत्याग्रह किए। और गांधी जी ने मैला ढोने वाले लोगों के काम को प्रतिष्ठा दिलाने के लिए स्वयं ही शौचालय भी साफ किए थे। मैला ढोने वालों के काम को प्रतिष्ठा दिलाने के लिए वे खुद शौचालय साफ करने लगे थे। और उन्होंने ऊंची जाति वालों से यानी कि सवर्णों से ये भी कहा कि आप अपने हृदय को परिवर्तित करके अस्पृश्यता के पाप को छोड़ दीजिए, अब अब इस छुआछूत के पाप से आप दूर हो जाइए।
उन्होंने ऊंची जातियों से कहा कि वे अपने हृदय परिवर्तन करें और अस्पृश्यता के पाप को छोड़ें। लेकिन जो दलित नेता थे वो अपने समुदाय की समस्याओं का हल करने के लिए अलग ही प्रकार के राजनीतिक हल ढूंढने लगे थे और वो सब आपस में एक दूसरे के साथ संगठित भी होने लगे थे। लेकिन दलित नेता अपने समुदाय की समस्याओं का अलग राजनीतिक हल ढूंढना चाहते थे और वे खुद को संगठित करने लगे थे। उन्होंने शिक्षण संस्थाओं के अंदर आरक्षण की आवाज़ उठाई और उन्होंने स्वयं के लिए, यानी जहां से दलित ही चुन करके आ सकें, इस प्रकार के अलग ही निर्वाचन क्षेत्रों की मांग की विधायी परिषदों में, जहां से दलित ही चुन करके आ सकें, यानी विधायी परिषदों में भी आरक्षण की मांग की। उन्होंने शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण के लिए आवाज़ उठाई और अलग निर्वाचन क्षेत्रों की मांग की जहां से केवल दलित ही विधायी परिषदों में चुनकर आ सकें। दलितों का मानना था कि उनकी सामाजिक अपंगता राजनीतिक सशक्तिकरण के द्वारा ही दूर की जा सकती है। उनका मानना था कि उनकी सामाजिक अपंगता केवल राजनीतिक सशक्तिकरण के द्वारा ही दूर की जा सकती है और इसलिए सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंदर दलितों ने बहुत सीमित मात्रा में ही भाग लिया, उन्होंने ज़्यादा उसमें भाग नहीं लिया। इसलिए सविनय अवज्ञा आंदोलन में दलितों की हिस्सेदारी काफ़ी सीमित ही थी। डॉक्टर अंबेडकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सभी दलितों को संगठित करने के लिए दमित वर्ग एसोसिएशन नामक एक संगठन की रचना की, जिसके द्वारा वो सभी दलितों को एक साथ संगठित करना चाहते थे। डॉक्टर अंबेडकर ने उन्नीस सौ तीस में दलितों को दमित वर्ग एसोसिएशन, डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन में संगठित किया। और दूसरे गोलमेज सम्मेलन के अंदर जब ब्रिटिश सरकार ने अंबेडकर की पृथक निर्वाचन क्षेत्र बनाने के लिए दलितों के लिए बात को जब मान लिया तो महात्मा गांधी आमरण अनशन पर बैठ गए। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में जब ब्रिटिश सरकार ने दलितों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की अंबेडकर की मांग मान ली तो गांधी जी आमरण अनशन पर बैठ गए। गांधी जी का मानना था कि इससे समाज के एकीकरण की प्रक्रिया धीमी पड़ जाएगी। गांधी जी का मानना था कि इससे समाज के एकीकरण की प्रक्रिया धीमी पड़ जाएगी और आखिरकार अंबेडकर ने गांधी जी की राय को मान लिया और सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कर दिए। आखिरकार अंबेडकर ने गांधी जी की राय मान ली और सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस में पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कर दिए। और इस पूना पैक्ट के द्वारा प्रांतीय और केंद्रीय विधायी परिषदों के अंदर दलितों की सीटें आरक्षित कर दी गईं। इस पूना पैक्ट से दलितों को प्रांतीय और केंद्रीय विधायी परिषदों में आरक्षित सीटें मिल भी गईं। फिर भी जो दलित आंदोलन था वो कांग्रेस के नेतृत्व में चलने वाले राष्ट्रीय आंदोलनों को सदैव ही शंका की दृष्टि से देखता रहा। फिर भी दलित आंदोलन कांग्रेस के नेतृत्व में चल रहे राष्ट्रीय आंदोलन को शंका की दृष्टि से देखता रहा। मुस्लिम वर्ग, जब असहयोग खिलाफत आंदोलन शांत होने की तरफ आ रहा था तब मुसलमानों को ये लगने लगा था कि कांग्रेस उनसे कुछ कटती जा रही है। असहयोग खिलाफत आंदोलन के शांत पड़ जाने के बाद मुसलमानों का एक बहुत बड़ा तबका कांग्रेस से कटा हुआ महसूस करने लगा था। और उन्नीस सौ बीस के दशक के मध्य आते आते कांग्रेस और हिंदू महासभा एक दूसरे के काफी करीब नजर आने लगी थी। उन्नीस सौ बीस के दशक के मध्य से कांग्रेस तथा हिंदू महासभा काफी करीब दिखने लगी थी। जैसे जैसे हिंदू और मुसलमानों के बीच में आपस में संबंध खराब होते चले गए, वैसे वैसे ही दोनों समुदाय अपने उग्र धार्मिक जुलूस निकालने लग गए। इससे सांप्रदायिक दंगे होने लगे और दोनों ही समुदायों के बीच में आपस में काफ़ी फासला बढ़ गया था। जैसे जैसे हिंदू मुसलमानों के बीच संबंध खराब होते गए, वैसे वैसे दोनों समुदाय उग्र धार्मिक जुलूस निकालने लगे, जिससे सांप्रदायिक दंगे हुए और दोनों समुदायों के बीच फासला बढ़ता ही चला गया। और कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने उन्नीस सौ सत्ताईस में आपस में गठबंधन करने का प्रयास किया। तब ऐसा लगा कि अब शायद दोनों में आपस में एकता हो ही जाएगी, दोनों ही समुदायों में हिंदू और मुस्लिम में एकता होने की संभावना नजर आने लगी। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने उन्नीस सौ सत्ताईस में एक बार फिर गठबंधन का प्रयास किया और ऐसा लगा कि अब एकता स्थापित हो ही जाएगी। लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण मतभेद थे वो प्रतिनिधित्व के सवाल पर ही थे। सबसे महत्वपूर्ण मतभेद प्रतिनिधित्व के सवाल पर ही थे। मुस्लिम लीग के जो नेता थे मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने केंद्रीय सभा के अंदर मुसलमानों के लिए आरक्षित सीटों की मांग की और जो मुस्लिम बहुल प्रांत थे पंजाब और बंगाल, वहां उनको आबादी के अनुपात के हिसाब से प्रतिनिधित्व देने की मांग की। मुस्लिम लीग के मोहम्मद अली जिन्ना का कहना था कि मुस्लिमों को केंद्रीय सभा में आरक्षित सीटें दी जाएं और मुस्लिम बहुल प्रांत बंगाल और पंजाब में आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व दिया जाए। और यह बहस चली रही थी। इसी बीच में उन्नीस सौ अट्ठाईस में एक सर्वदलीय सम्मेलन में हिंदू महासभा के एक नेता थे एम आर जयकर, उन्होंने खुलेआम इस समझौता जो किया जा रहा था इसके प्रयास की निंदा कर दी और जो समझौते का मामला था वो वहीं की वहीं रद्द हो गया।
यह बहस चल ही रही थी कि उन्नीस सौ अट्ठाईस में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में हिंदू महासभा के एम आर जयकर ने इस समझौते के लिए किए जा रहे प्रयासों की खुलेआम निंदा कर इस मुद्दे के समाधान की सारी संभावनाएं समाप्त कर दी। यानी ये मुद्दा समाधान इसका होता भी तो उससे पहले ही एम आर जयकर ने एक सर्वदलीय सम्मेलन के अंदर समझौते के लिए जो प्रयास किए जा रहे थे उनकी सार्वजनिक रूप से जैसे ही निंदा कर दी तो बात वहीं की वहीं रुक गई। और जब सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ तो दोनों ही समुदाय, चाहे हिंदू थे चाहे मुसलमान थे, वो दोनों ही एक दूसरे को संदेह और अविश्वास की दृष्टि से देख रहे थे। जब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ तो उस समय दोनों समुदायों के बीच संदेह और अविश्वास का माहौल बना हुआ था। मुसलमानों का एक बहुत बड़ा तबका संयुक्त संघर्ष के पक्ष में नहीं था। मुसलमानों का बहुत बड़ा तबका संयुक्त संघर्ष के लिए तैयार नहीं था और बहुत सारे मुस्लिम नेता भारत में मुसलमानों के अल्पसंख्यक के रूप में हितों को देख करके बहुत चिंतित थे। बहुत सारे मुस्लिम नेता भारत में अल्पसंख्यकों के रूप में मुसलमानों की हैसियत को लेकर चिंता जता रहे थे। उन्नीस सौ तीस में मुस्लिम लीग के अध्यक्ष सर मोहम्मद इकबाल ने मुसलमानों के भारत में हितों के लिए पृथक से निर्वाचिका की मांग को दोबारा से दोहराया था। उन्नीस सौ तीस में मुस्लिम लीग के अध्यक्ष सर मोहम्मद इकबाल ने मुसलमानों के अल्पसंख्यक हितों के लिए पृथक निर्वाचिका की जरूरत पर एक बार फिर जोर दिया था और ऐसा माना जाता है कि पाकिस्तान की मांग के लिए जो आवाज़ उठी उसकी उपज यही बयान था, जिसमें इस प्रकार से कहा गया है, मुझे यह कहने में जरा भी हिचकिचाहट नहीं है कि अगर स्थायी सांप्रदायिक बंदोबस्त के तौर पर भारतीय मुसलमान को उसके अपने भारतीय होमलैंड में अपनी संस्कृति और परंपरा के अनुसार पूर्ण एवं स्वतंत्र विकास का अधिकार दिया जाए तो वह भारत की स्वतंत्रता के लिए अपना सब कुछ न्योछावर करने को तैयार है। इकबाल का कहना था कि अगर भारत भारत होमलैंड में यानी भारत की ज़मीन में ही मुसलमानों को उनकी परंपरा के अनुसार पूर्ण और स्वतंत्र विकास का अवसर दिया जाए तो हम स्वतंत्रता के आंदोलन में मिलकर के सहयोग करेंगे। प्रत्येक समूह को अपने तरीके से स्वतंत्र विकास का अधिकार है। उनका कहना था कि कोई भी समूह हो उसको अपना स्वतंत्र विकास करने का पूरा अधिकार होता है। यह सिद्धांत किसी संकुचित सांप्रदायिकता की भावना से नहीं उपजा है और इसमें सांप्रदायिकता की बात को नहीं देखना चाहिए कि यह सांप्रदायिक है, क्योंकि प्रत्येक समूह को अपना स्वतंत्र विकास करने का अधिकार है।
जो समुदाय अन्य समुदायों के प्रति दुर्भावना रखता है वह नीच और अधम है। यानी किसी भी समुदाय को, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, दूसरे समुदाय के प्रति गलत भावना नहीं रखनी चाहिए। अगर वो ऐसी भावना रखता है तो नीच व्यक्ति है। मैं अन्य समुदायों के रीति रिवाजों, धर्मों और सामाजिक संस्थानों का अगाध सम्मान करता हूं। मोहम्मद इकबाल ने कहा कि मैं दूसरे संप्रदाय के लोगों के, उनके रीति रिवाजों के, उनका धर्म का और उनके सामाजिक संस्थान जो भी हैं उन सब का मैं दिल से बहुत ज़्यादा सम्मान करता हूं। कुरान की हिदायतों के अनुसार यह मेरा दायित्व है कि अगर ज़रूरत हो तो मैं उनके उपासक स्थलों की भी रक्षा करूंगा। उन्होंने कहा कि कुरान की हिदायतें भी हमको ये बताती हैं कि अगर कोई भी ऐसी स्थिति आ जाए कि उनके उपासक स्थलों की रक्षा करनी पड़े तो मैं उसके लिए हमेशा तैयार रहूंगा। लेकिन मैं उस सांप्रदायिक समूह को प्रेम करता हूं जो मेरे लिए जीवन और आचरण का स्रोत है। वो उन्होंने अपने स्वयं के संप्रदाय के बारे में कहा है कि मैं उस संप्रदाय से प्रेम करता हूं जिससे मेरा जीवन बना है, जिससे मेरा आचरण मुझे प्राप्त हुआ है, जिसने मुझे अपना धर्म, अपना साहित्य और अपने विचार, अपनी संस्कृति देकर मुझे ऐसा बनाया है। उन्होंने फिर वापस अपने संप्रदाय के बारे में बताया है कि मुझे अपने संप्रदाय से ही मुझे धर्म की प्राप्ति हुई है, उससे ही मुझे मेरा साहित्य मिला है, उसी से मेरे विचार बने हैं और उसी से मेरी संस्कृति मेरे अंदर पनपी है। और इस प्रकार मेरी मौजूदा चेतना में अपने पूरे अतीत को एक सजीव कार्यात्मक तत्व के रूप में समो दिया है। और इसी प्रकार से उन्होंने फिर वापस कहा है कि मेरे संप्रदाय ने मेरे इस जो जीवित शरीर है इसके अंदर मेरे अतीत को समा करके और मुझे कार्यात्मक रूप में बना दिया है। जो आज मैं हूं वो मेरे संप्रदाय की बदौलत ही हूं। यूरोपीय देशों की तरह भारतीय समाज की इकाइयां भूभागों में बटी हुई नहीं है। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से यूरोपीय देशों में अलग अलग इकाइयां अलग अलग भूभागों में रहती हैं, अलग अलग समाज वहां पर अलग अलग भूभागों में रहते हैं, वैसा यहां नहीं है। भारत के सामुदायिक समूहों को मान्यता दिए बिना यहाँ यूरोपीय लोकतंत्र के सिद्धांत को लागू नहीं किया जा सकता। और यहाँ के जो समुदाय हैं उनको अलग अलग जब तक मान्यता नहीं देंगे तब तक हम यूरोप के लोकतंत्र वाली पद्धति को यहाँ पर लागू नहीं कर सकते हैं। भारत के भीतर एक मुस्लिम भारत की स्थापना के लिए मुसलमानों की ओर से उठ रही मांग बिल्कुल सही है। उन्होंने कहा कि भारत के अंदर ही एक भारत एक मुस्लिम राज्य की स्थापना के लिए जो मुसलमान मांग उठा रहे हैं वो मांग बिल्कुल ठीक है। हिंदू सोचता है कि पृथक निर्वाचिका का प्रस्ताव सच्चे राष्ट्रवाद की भावना के विपरीत है। उन्होंने कहा कि यहाँ हिंदुस्तान के हिंदू ये सोचते हैं, भारत के हिंदू ये सोचते हैं कि अगर पृथक निर्वाचिका की जो बात करता है वो राष्ट्र के हित में नहीं है, वो राष्ट्रवाद के विपरीत बात है।
क्योंकि वह मानता है कि राष्ट्र शब्द का मतलब एक ऐसे सार्वभौमिक सम्मिश्रण से है जिसमें किसी भी सामुदायिक इकाई को अपनी निजी विशिष्टता बनाए रखने का अधिकार नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि हिंदू का सोचना ऐसा है कि हिंदू ऐसा सोचता है कि राष्ट्र का मतलब तो सार्वभौमिक सम्मिश्रण से है, यानी जहां सब जने मिलकर के एक साथ ही रहते हैं। और हिंदू का यह भी सोचना है किसी भी राष्ट्र के अंदर कोई भी सामुदायिक इकाई अपने अलग से नहीं रह सकती है, उसको निजी विशिष्टता बनाए रखने का कोई अधिकार नहीं है, वो अपनी विशिष्टता को अलग से नहीं दिखा सकती है। लेकिन हालात ऐसे नहीं हैं। भारत नस्ली और धार्मिक विशिष्टताओं वाला देश है। उन्होंने कहा कि भारत के अंदर अलग अलग नस्ल के और अलग अलग धार्मिक विचारों को मानने वाले लोग रहते हैं। इसी में आप यह तथ्य भी जोड़ दीजिए कि मुसलमान आर्थिक रूप से सामान्यतः कमजोर है। और उन्होंने कहा इसमें इस बात को भी जोड़िए कि मुसलमानों की आर्थिक स्थिति भी अच्छी नहीं है, उन पर भारी कर्जे हैं, खास तौर से पंजाब में। उन्होंने कहा कि मुसलमानों पर पंजाब के अंदर बहुत कर्जे हो रखे हैं, उनकी आर्थिक आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और कई प्रांतों में उसकी संख्या कम है। यानी बहुत सारे प्रांत भारत में ऐसे भी हैं जहां मुसलमान अल्पसंख्यक के रूप में है, उनकी संख्या बहुत कम है। इसके बाद आप देखेंगे कि पृथक निर्वाचिका को बनाए रखने की हमारी बेचैनी का अर्थ क्या है, और इसीलिए हम पृथक निर्वाचिका की मांग करते हैं और इसके लिए हम बेचैन हैं क्योंकि हमारे लिए अलग से निर्वाचिका की व्यवस्था होनी चाहिए। अब देखिए अगला है, क्रांति की इस पूजा वेदी पर हम अपना यौवन नैवेद्य के रूप में लाए हैं। यानी क्रांति की जो पूजा वेदी है उस पर हम अपना यौवन न्योछावर करने के लिए आए हैं। बहुत सारे हमारे राष्ट्रवादियों को ऐसा लगता था कि अहिंसा के दम पर ब्रिटिश सरकार के साथ संघर्ष नहीं किया जा सकता, हिंसा ही आवश्यक है। बहुत सारे राष्ट्रवादियों को लगता था कि अहिंसा के द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष नहीं किया जा सकता। और फिर उन्नीस सौ अट्ठाईस के अंदर दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान पर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी नामक एक पार्टी का गठन किया गया, एच एस आर ए। उन्नीस सौ अट्ठाईस में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान पर हुई बैठक में Hindustan Socialist Republic Army H S R A की स्थापना की गई। और इस आर्मी के जो प्रमुख नेता थे वो भगत सिंह, जतिन दास और अजय घोष थे। इसके नेताओं में भगत सिंह, जतिन दास और अजय घोष शामिल थे।
इस पार्टी ने यानी एच एस आर के नेताओं ने या इसके कार्यकर्ताओं ने देश के विभिन्न भागों में बहुत सारी कार्यवाहियां की और उन्होंने ब्रिटिश सरकार के प्रतीकों को ही अपना निशाना बनाया। देश के विभिन्न भागों में कार्यवाहियां करते हुए एच एस आर ए ने कई सरकारी प्रतीकों को निशाना बनाया। और आप देख लीजिए उन्नीस सौ उनतीस के अंदर भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त दोनों ने मिलकर के लेजिस्लेटिव असेंबली पर बम डाल दिया। उन्नीस सौ उनतीस में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने लेजिस्लेटिव असेंबली पर बम फेंका और उसी साल उन्होंने एक ट्रेन को भी उड़ाने की कोशिश की जिसके अंदर तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन यात्रा कर रहे थे। उसी साल उस ट्रेन को भी उड़ाने का प्रयास किया गया जिसमें लॉर्ड इरविन यात्रा कर रहे थे। और देखिए, जिस समय भगत सिंह को फांसी की सजा दी गई थी, उन पर मुकदमा चला और फांसी की सजा दी गई थी, उस समय उनकी उम्र मात्र तेईस वर्ष ही थी। जिस समय भगत सिंह पर मुकदमा चला और उन्हें फांसी दी गई, उस समय उनकी उम्र केवल मात्र तेईस वर्ष ही थी। और अपने मुकदमे के दौरान उन्होंने जो बयान दिया था, उस बयान में उन्होंने कहा था कि मैं बम और पिस्तौल का उपासक नहीं हूं, मैं तो समाज में क्रांति लाना चाहता हूं। अपने मुकदमे के दौरान भगत सिंह ने कहा था कि वे बम और पिस्तौल की उपासना नहीं करते, बल्कि वो तो समाज में क्रांति लाना चाहते हैं। और फिर छह जून उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली के अंदर भगत सिंह बटुकेश्वर दत्त ने जो बम कांड किया था, उसका सेशन कोर्ट में उन्होंने जो बयान दिया था, वो बयान यहां दिया गया है। दिल्ली में भगत सिंह बटुकेश्वर दत्त का बम कांड पर सेशन कोर्ट में बयान। क्रांति मानव जाति का जन्मजात अधिकार है। उन्होंने कहा कि क्रांति करना मनुष्य का एक अधिकार है, वो अपनी आजादी के लिए, अपनी स्वतंत्रता के लिए क्रांति कर सकता है, जिसका अपहरण नहीं किया जा सकता, यानी उसको क्रांति करने के अधिकार को उससे कोई भी छीन नहीं सकता है। स्वतंत्रता प्रत्येक मनुष्य का जन्मसिद्ध अधिकार होता है, यानी जन्म से ही व्यक्ति का स्वतंत्र रहने का अधिकार है। श्रमिक वर्ग ही समाज का वास्तविक पोषक है। उन्होंने कहा कि श्रमिक वर्ग के द्वारा ही समाज का पोषण किया जाता है। जनता की सर्वोपरि सत्ता की स्थापना श्रमिक वर्ग का अंतिम लक्ष्य है। जनता की सर्वोपरि सत्ता स्वराज की स्थापना, स्वराज की स्थापना करना ही श्रमिक वर्ग का जो सबसे बड़ा लक्ष्य है, वो स्वराज की स्थापना करना ही है। इन आदर्शों के लिए और इस विश्वास के लिए हमें जो भी दंड दिया जाएगा हम उसका सहर्ष स्वागत करेंगे। यानी जो आदर्श क्या थे? आदर्श था स्वराज्य प्राप्त करना, स्वाधीनता प्राप्त करना, स्वतंत्रता प्राप्त करना। और इन आदर्शों की प्राप्ति के लिए हम हम जो कुछ भी कर रहे हैं उसके लिए हमें कुछ भी दंड दिया जाएगा, उस दंड को हम मानने के लिए सदैव तैयार हैं, सहर्ष ही हम उसका स्वागत करते हैं।
क्रांति की इस पूजा वेदी पर हम अपना यौवन नैवेद्य रूप में लाए हैं। और क्रांति की जो ये पूजा वेदी है, इस पूजा वेदी के ऊपर हम अपना यौवन भी न्यौछावर करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ऐसे महान आदर्श के लिए बड़े से बड़ा त्याग भी कम है। ऐसा महान आदर्श यानी स्वतंत्रता प्राप्ति का आदर्श, इस आदर्श के लिए हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, बड़े से बड़ा त्याग भी करने के लिए सदैव तैयार हैं। हम संतुष्ट हैं और क्रांति के आगमन की उत्सुकतापूर्वक प्रतीक्षा कर रहे हैं। उनका कहना था कि हम इस बात से बिल्कुल संतुष्ट हैं, चाहे हमें कुछ भी दंड दिया जाए और इस देश में क्रांति आए, स्वाधीनता प्राप्त हो, स्वतंत्रता की प्राप्ति हो, हम इसका उत्सुकतापूर्वक इंतजार कर रहे हैं। और इसी के साथ उन्होंने इंकलाब जिंदाबाद का नारा भी दिया। अब देखिए बच्चों, कुछ महत्वपूर्ण तिथियों को हम देखते हैं। उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ उन्नीस के बीच में अवध के बाबा जो रामचंद्र थे वो किसानों को संगठित करते हैं। अवध उत्तर प्रदेश में है, वहां के बाबा रामचंद्र किसानों को संगठित करते हैं। बाबा रामचंद्र अवध के किसानों को संगठित करते हैं। अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर रॉलेट एक्ट के खिलाफ गांधीवादी हड़ताल होती है और जलियांवाला बाग हत्याकांड भी होता है। रॉलेट एक्ट के खिलाफ गांधीवादी हड़ताल और जलियांवाला बाग हत्याकांड। जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस के अंदर असहयोग खिलाफत आंदोलन शुरुआत होती है। असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत होती है और फरवरी उन्नीस सौ बाईस के अंदर चौरी चौरा कांड होता है और इसके कारण गांधी जी असहयोग आंदोलन को वापस लेने की घोषणा कर देते हैं। चौरी चौरा कांड और असहयोग आंदोलन वापस। मई उन्नीस सौ चौबीस के अंदर अल्लूरी सीताराम राजू की गिरफ्तारी होने के बाद में दो वर्ष से चला आ रहा जो किसान आदिवासी आंदोलन था वो वहीं समाप्त हो जाता है। अल्लूरी सीताराम राजू की गिरफ्तारी दो वर्ष से चला आ रहा आदिवासी किसान संघर्ष समाप्त हो जाता है। और दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के अंदर कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन होता है और पूर्ण स्वराज की मांग को अधिवेशन के अंदर स्वीकार कर लिया जाता है। लाहौर अधिवेशन कांग्रेस का और पूर्ण स्वराज की मांग को अधिवेशन में स्वीकार किया गया। अब देखिए मार्च उन्नीस सौ तीस के अंदर गांधी जी ने दांडी यात्रा की, नमक कानून का उल्लंघन किया और उसी के साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हो गया था। गांधी जी दांडी में नमक कानून का उल्लंघन करके सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करते हैं और फिर मार्च उन्नीस सौ इकतीस के अंदर गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लेने की घोषणा कर देते हैं। गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लेते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस के अंदर दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ जिसमें भाग लेने के लिए गांधी जी लंदन जाते हैं। दूसरा गोलमेज सम्मेलन जिसमें भाग लेने गांधी जी लंदन गए और उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस प्रारंभ किया गया और उन्नीस सौ चौंतीस तक पहुंचते पहुंचते वो काफी मंद पड़ गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन पुनः प्रारंभ जो उन्नीस सौ चौंतीस के आते आते मंद पड़ने लग गया था। इस प्रकार से बच्चों हमने कालखंड देखा।
जो स्वतंत्रता के आंदोलन के समय गांधी जी का जो महत्वपूर्ण उसके अंदर जो हिस्सेदारी रही थी उसको हमने इसके अंदर देखा। और आज हम यहीं विराम लेते हैं और अगले भाग के अंदर हम देखेंगे सामूहिक अपनेपन का भाव। धन्यवाद।